हाई गाइस पेरा नाम है प्रिया कॉल और मैं एक होग क्रियेटर एक लाइफ कोच और एक हीलर हूँ एक ऐसा सवाल जो बहुत सारे लोग उसे पूछते हैं आम तोर पे और मैं उनको सिंगल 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 डीम करके या मेसेजर पर रिस्पॉंस करके उनको जवाब देती हू वीडियो आपके साथ शेयर करूं सो बैसिकली यह क्वेस्टिन जो बहुत सारे लोगों के दिमाग में होता है कि मैं हम जब बाहर निकलते हैं मार्केट में जाते हैं तो बहुत सारी शॉप हमें दिखती हैं जहां पहुत प्यारे प्रेस्टिल्स हमें अपनी तरफ बला रह सोब होते हैं और हम जाते भी हैं वो शॉप के अंदर और हम देखते हैं जहां अज़ाग ख्रूस के अलगफ था नगपे कुछ ब्स दैश्में ने कुछ अमें कुछ इंजल्स में से ऐं आपे कुछ ड़क्स दिखती हैं फ्लावर खिमना अलग-अलग शेप मैं आपको क्रि करें तो इस छोटी सी वीडियो में आपको इन तीनों चीज़ों के जवाब मिलेंगे तो पहरा क्वेस्टिन कि हम किसी भी शॉप में जाके क्रिस्टल खरीच सकते हैं क्या तो डेफिनेटली नो किसी भी शॉप में नहीं जिस शॉप में आपको कनेक्शन फील ना हो जिस शॉ में जो स्टाफ है जो आप से इंटराक्ट कर रहा है अगर आप उनके साथ कनेक्टेट फील नहीं करते हैं अगर वहां पर रखे क्रिस्टल के साथ आप कनेक्टेट फील नहीं कर रहे हैं आपको ऐसा फील होगा जैसे घर में आ गये हो एक वांक वेलकम आपको जब तक नही के साथ वहां के रेप्रेजेंटेटिव जो भी खड़े हैं जो जो भी लोग बैठें या खड़े हैं जो अपने चीजों को आपके साथ शेयर कर रहे हैं उनके साथ तब तक आप उस जगा से कुछ भी परचीज दाखें क्योंकि एनर्जी मैंटर आलोट तो मैं यह नहीं चाह होते हैं यह सब चीज़े होती हैं देखिए आपको समझना पड़ेगा कि हर एक इंसान जो अपने घर छोड़ के बाहर निकला है वो पैसे कमाने के लिए निकला है तो आप भी किसी के जो टार्गेट से उसको पूरा करने में हेल्प कर रहे हो अगर आप अफॉर्ड कर सकते हो आप प्यार से खुले खुले हातों से खरीदे सकते तो क्यों नहीं ऑप उस प्राइस पर खरीदोगे बार्गेंग कभी नहीं करने जब्स पूर्ड करने की Grams कर लो कि अपनी आदत को सुधारा विए रिक वेस्ट करें कि आप इस लूप में आपसे तो बार गिने करना अगर वो को यह रहे हैं कि यह फ़लहानी चीज हजार की है पलादी चीज 10,000 की तो उतने की है और अगर आप ले सकते हैं तो उतने में ही लें, नहीं तो बाहर गिनिंग करके फाल तो का एनरजी लूप क्रियेट ना करें पारें, तीसरी चीज, तीसरा question जो भूट लोगों के मन में आथा है,कि मैं आले चली, हम एक ऐसी शॉप में कहें, जहां पे हमें कनेक्शन फील हुआ, उस कनेक्शन फील होने के बाद, हम उनसे रेट भी नहीं कर रहें, मोल भाव भी नहीं कर रहें, वो जिसमें रेट दे रहे हैं, हम ले रहे हैं, मगर, क्या वो चीज वाकरी में हावाले लिए काम करेगी, मैं कहूंगी, येस, definitely वो आपके लिए काम करेगी, विकिस जब आप कोई चीज खरीटते हैं, तो energetically आप उस चीज को अपनी life में लेके आ रहे होते हैं, in terms of energy अगर मैं बात करती हो तो, हमें नहीं पता कि हमें किस समय पे कौन से crystal की ज़र होते हैं, हमने कोई crystal का course तो करा नहीं हुआ है, अगर आप ने crystal specific course कर रखे हैं, तो बह क्रिस्टल आपको बहुत जादा attract कर रहा है, तो बस उसी को उस समय उठा लीजे और उसका billing करा के आप घर लेके आजए, तो attraction, strong bondage होना बहुत important है crystal के साथ, crystals बाते करते हैं, crystals बोलते हैं कि मैं आपके लिए तियार हूँ, मुझे घर लेके चलो, बस आपको वो खुला दिल और खुला दिमाग लेके उस shop में घुसना है, चौथी चीज जो लोग बोलते हैं कि मैं क्या figure shape में भी हम crystals खरीच सकते हैं, भी क्यों नहीं खरीच सकते हैं, बिल्कुल खरीच सकते हैं, एक चोटे से प्यारे से देखिए, एंजिस मैं आपके साथ share करूँगी, देखिए कि इतने प्यारे, और इंको देखते ही, एक sets of peace मिलता है, तो ऐसे ही आपको जो भी crystal बहुत सादा अपने तरफ फैसनेट करता है, उसका किसी भी form में आप अपने घर में लेके आए, next step, कि हम उसको लाने के बाद कैसे activate करें, देखिए ये तो आप मानते हैं कि crystal की natural shape नहीं थी crystal खानों से निकलता है, crystal cave से बहार निकलते हैं, उतको shape दिया जाता है, bracelet के form में, pendant के form में, rings के form में, fig dreams के form में, तो कितने लोग उनको अपने हाथों से टच करते हैं, और जब वो बना रहे होते हैं मूटियां, या साफ कर रहे होते हैं, या उसको ग्रियेट कर रहे हुते है में तो वो लोगों के दिमाग में कितना कुछ अИक्टस चल रहे होते हैं कोई नहीं ऑ इसको अपने घर में लेकर होने के बाद महाद उने के बार ऑन उसको डजेंड वाटर में कुछिक्ड rabbits के लिए रखें, पानी बेस्ट नहीं करना, कि मैं तो आज पूरे अच्छे से क्रिस्टल्स को ना 10-15 मिन नहलाओंगा पानी से, नहीं, पानी बेस्ट नहीं करना, दो चार सेकेंड एक नल खोलिए और उसके नीचे अपने ब्रेसलेट्स को, अपने एंजिल्स को, जो भी आप लेके आए, उनको रखें, और रखने के बार, बहां से निकालके, अपने लेफ्ट हैंड में उसको रखना है, ऐसे लेफ्ट हैंड में उसको रखते हुए, और सामने अपने राइट हैंड को उसके उपर रखते हुए, चाहे वो ब्रेसलेट है, इस तरीके का ब्रेसलेट हो इस तरीके से हाथ रखते हुए आप कहेंगे कुद्रत की उर्जा, Life Force of Energy, Please Bless this Crystal. Please Bless this Crystal. जरूरी नहीं है कि आपको नाब पता हो, उसका मकसद पता हो, उसका परपस पता हो, कोई बात नहीं, कुछ नहीं होता. But intention डालना बहुत important है. तो जैसे ही आप इस पर intention डालेंगे, ये Crystal आपके लिए activate हो जाएगा. उसको आप अपने फिर लेफ्ट हैंड में धारन करें. लेफ्ट हैंड क्यों? क्योंकि लेफ्ट हैंड आपकी energy की receiving point होता है. इस हाथ से आप खुद्रत के energies को receive करते हैं. आगे बहुत सारे तरीकों मैं आपको सिखाऊंगे, बट ये सबसे पहला step है Crystal की world के अंदर step रखने के लिए. So उसके पाद आप उसको पहने आराम से. बहुत सारे लोग बहुत myths create करते हैं, but this is the best way to connect with the crystal. फिर उसके बाद आप अच्छे काम करें, अच्छी vibrations में रहें, अच्छे गाने सुनें, अच्छी books पढ़ें, अपने thought process को positive करें, तो देखिए क्या कवाल होगा आपकी जिन्दगी के अंदर. तो इसी उमीद के साथ या आज की वीडियो आपको बहुत help करें, और आप अपने friends और अपने families के साथ इसको share करें, और उनको समझाएं कि crystals हमेशा आपको help करते हैं, आपकी vibrations को raise करें, और जैसे ही आपकी vibrations raise होती हैं, तो आप उस दिक्कत उस चुनौती में से बाहर निकल स और अगर आप कोई purchasing भी करना चाहते हैं और आपको नहीं कई शौक मिल रही, तो आप मुझे भी DM कर सकते हैं, या मेरा जो Instagram handle है Enchanted with Priya Call, आप उसको भी follow कर सकते हैं, तब तक मैं चाहूंगी कि इस दुनिया के सारे crystals अपने तरफ से आपको attraction की उजा भेजें, और आप जल् और आप